Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है दो अगस्त और आज के जितने भी करेन्ट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो की pdf फाइल आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उसमें क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। आप सब ने मेरे जन्म दिवस पर अनगिनत शुभकामनाएं भेजी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से आभार, थैंक यू सो मच। धन्यवाद बहुत छोटा शब्द है दोस्तों। आप सब ऐसे ही अपना प्यार, स्नेह और आशीर्वाद बनाए रखिए। मैं आप सबके लिए ऐसे ही डेली वीडियोज़ लेकर आता रहूँगा, आप सबके लिए ऐसी सेवा करता रहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, एक बार फिर से दिल से आभार आप सभी का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का करेन्ट अफेयर्स। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, चौबीसवां राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार किसे मिलेगा? दोस्तों चौबीसवां राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार मिलेगा गोपाल कृष्ण गांधी को, यानी ऑप्शन सी राइट है। देखिए दोस्तों, पश्चिम बंगाल के पूर्व गवर्नर रहे हैं गोपाल कृष्ण गांधी को सांप्रदायिक सद्भावना और शांति को बढ़ावा देने के लिए राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार दो हज़ार अठारह के लिए इनको चुना गया है। और आपको बता दें कि इस पुरस्कार में उद्धरण और दस लाख रुपए का नगद पुरस्कार इसमें शामिल है। दोस्तों इससे पूर्व जो प्राप्त करता है राजीव गांधी पुरस्कार के, राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार के, तो उसमें है मदर टेरेसा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, मोहम्मद यूनिस, लता मंगेशकर, सुनील दत्त, दिलीप कुमार, कपिल वात्सायन, तीस्ता सेटलवाड़ शामिल हैं। ठीक है, तो चौबीसवां राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार किसे मिलेगा? ये मिलेगा पश्चिम बंगाल के पूर्व गवर्नर रह चुके गोपाल कृष्ण गांधी जी को। दोस्तों यहाँ पे पुरस्कार की बात हो रही तो आपको दो से तीन पुरस्कार मैं ऐसे बताता हूँ जो हंड्रेड परसेंट एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। सबसे पहले अभी हाल ही में जो प्रदान हुआ है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, इसके बारे में आप जान लीजिए। दोस्तों रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दो हज़ार अठारह मिला है भारत वाटवानी और सोनम वांगचुक को। ये क्वेश्चन अपकमिंग एग्जाम से आपके जरूर पूछा जाएगा, बिल्कुल आप इसको रट लीजिए, नोट कर लीजिए अपने नोट्स में। भरत वाटवानी और सोनम वांगचुक को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है दो हज़ार अठारह का। और ये रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की स्थापना हुई थी दोस्तों नाइनटीन फिफ्टी सेवन में। कई बार ये भी पूछ लेता है कि किस देश द्वारा दिया जाता है, तो फिलीपींस देश द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है, छः श्रेणियों में टोटल दिया जाता है। स्थापना नाइनटीन फिफ्टी सेवन में, ठीक है। और अगला आपको बता दें कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो दो हज़ार अठारह मिला है वो विनोद खन्ना जी को मिला था। और दादा साहब फाल्के पुरस्कार दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन सिक्सटी नाइन में, ठीक है, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में जो है तो इसकी स्थापना हुई थी। और दादा साहब फाल्के पुरस्कार की जो पहली प्राप्तकर्ता थी वो थी देविका रानी रोरिक। एक और पुरस्कार आपको बता देता हूँ, ज्ञानपीठ पुरस्कार, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। ये मिला है अभी आखिरी जो मिला था कृष्णा सोबती को मिला था, ठीक, इसको मिला था कृष्णा सोबती को। और ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार की स्थापना हुई थी नाइनटीन सिक्सटी फाइव में। कब हुई थी ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना? नाइनटीन सिक्सटी फाइव में। और जो फर्स्ट पहले प्राप्त करता थे वो तो जी शंकर कुरूप, मलयालम भाषा में मिला था, ठीक है, जी शंकर कुरूप।
तो चौबीसवां राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार किसे मिलेगा? गोपाल कृष्ण गांधी को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, तो प्लीज़ वीडियो अंत तक देखिएगा, आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए, वहाँ पे मैं आपको हैंड रिटन नोट्स और बहुत सारे सब्जेक्ट की नोट्स देता हूँ। Online Study Point ऑफिशियल अपने फेसबुक ऐप से सर्च करिएगा, Online Study Point ऑफिशियल, उसमें आप Facebook page Like कर लीजिए, या फिर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा, उसमें क्लिक करके डाउनलोड कर आप Facebook page Like कर लीजिए। आप हमें Instagram पर भी follow कर लीजिए, आपको कुछ भी सवाल है सुझाव हो, और टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए यदि आपको बहुत सारे pdf चाहिए तो। ठीक है, चलिए तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जैव ईंधन नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो जैव ईंधन नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य है दोस्तों वो है राजस्थान। ठीक है, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखिए दोस्तों, राजस्थान मई 2018 में केंद्र द्वारा शुरू की गई जैव ईंधन पर राष्ट्रीय नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें कि राज्य तिलहन के उत्पादन में वृद्धि पर जोर देगा। इसके अलावा यह वैकल्पिक ईंधन और ऊर्जा संसाधनों के क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए उदयपुर में उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करेगा। कहाँ पे? उदयपुर में एक उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करेगा। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बात हो रही पहले राज्य की, तो आपको बता दें कि राजस्थान से और फैक्ट, पंचायती राज आरंभ करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा था? तो ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये था दोस्तों राजस्थान 1959 में। ठीक है, इसके अलावा सुनवाई का अधिकार लागू करने वाला भारत का पहला राज्य था, वो भी था राजस्थान 2012 में। और ग्राम न्यायालय आरंभ करने वाला देश का प्रथम राज्य भी था राजस्थान। ठीक है, ग्राम न्यायालय आरंभ करने वाला देश का पहला राज्य कौन था? वो भी था राजस्थान। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे और आपको कुछ फैक्ट बता देता हूँ। पूर्ण बैंकिंग वाला देश का पहला राज्य कौन सा था? वो था केरल 2012 में। ठीक है, पूर्ण बैंकिंग वाला देश का पहला राज्य। और सभी को भूमि उपलब्ध कराने वाला भी देश का पहला राज्य था, वो था केरला। और खाद्य सुरक्षा अधिनियम लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा था? छत्तीसगढ़ था। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि देश में खानों की नीलामी शुरू करने वाला पहला राज्य था, वो था कर्नाटक, सॉरी दोस्तों गुजरात। देश में खानों की नीलामी करने वाला पहला राज्य था, वो था गुजरात। ठीक है, तो जैव ईंधन नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? राजस्थान होगा ये। और आपको बता दें कि राजस्थान की वर्तमान सीएम है वसुंधरा राजे और वर्तमान गवर्नर है वो है कल्याण सिंह। और राजस्थान दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आरबीआई ने 1 अगस्त 2018 को मौद्रिक नीति समीक्षा बैठक में रेपो रेट बढ़ाकर कितने फीसदी कर दिया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 6.5%। अब यहाँ पे बात रेपो रेट को रही, तो रेपो रेट के बारे में आपको बता दें रेपो रेट क्या होती है। रेपो रेट दोस्तों वह दर होती है जिस दर पर बैंकों को आरबीआई कर्ज देता है, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बैंकों को कर्ज देता है। और जब भी बैंकों के पास कोष की कमी होती है तो इसकी भरपाई करने के लिए केंद्रीय बैंक से पैसे लेते हैं और रिजर्व बैंक की तरफ से दिया जाने वाला यह कर्ज जिस दर पर मिलता है वही रेपो रेट कहलाता है। ठीक है, और आपको बता दें कि हमेशा रिजर्व बैंक ये तय करता है। ठीक है, और बता दें आपको दोस्तों कि इसके अलावा रिवर्स रेपो रेट क्या होता है। रिवर्स रेपो रेट दोस्तों वह दर होती है जिस दर पर बैंकों को उनकी ओर से आरबीआई में जमा धन पर ब्याज मिलता है। ठीक है, आरबीआई को आरबीआई में जमा धन पर ब्याज मिलता है बैंकों को। और रिवर्स रेपो रेट बाजार में नकदी की तरलता को नियंत्रित करने में काम आती है। और वर्तमान में जो है तो दोस्तों कितनी है रिवर्स रेपो रेट, तो ये है दोस्तों six point two five percent. कितना है? Six point two five percent हो गया है। पहले कितना था? सिक्स। ठीक है, पहले सिक्स था तो इसको बढ़ाकर सिक्स पॉइंट टू फाइव कर दिया गया है। तो आरबीआई ने एक अगस्त दो हज़ार अठारह को मौद्रिक नीति समीक्षा बैठक में रेपो रेट बढ़ाकर कितने फीसदी कर दिया है? तो ये कर दिया है सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट और रिवर्स रेपो रेट six point two five percent. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र की सरकारी विकास सूचकांक में भारत कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो संयुक्त राष्ट्र की सरकारी विकास सूचकांक यानी e government survey, United Nation e government survey 2018 में भारत दोस्तों छियानवे स्थान प्राप्त किया है। आपको बता दें संयुक्त राष्ट्र का ई सरकारी विकास सूचकांक यानी United Nation e government survey 2018 में भारत शीर्ष सौ में से अपना स्थान बनाने के लिए भारत ने बाईस स्थान की यानी बाईसवें बाईस स्थान की छलांग लगाकर सीधा छियानवे स्थान पर पहुंच गया, छियानवे पोजीशन पर पहुंच गया है। आपको बता दें कि ई गवर्नमेंट सर्वेक्षण दोस्तों यूएन यूएन द्वारा, संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर दो वर्ष में जारी किया जाता है। और आपको बता दें कि भारत 2014 में एक सौ अठारहवें स्थान पर था और वह जो तो 2018 में छियानवे स्थान पर पहुंच गया है। इसके अलावा इसमें दोस्तों स्कोर के साथ जो शीर्ष सिक्स कंट्रीज हैं, टॉप सिक्स कंट्रीज हैं, वो है फर्स्ट नंबर पर डेनमार्क, सेकंड नंबर पर ऑस्ट्रेलिया, थर्ड पर कोरिया, फोर्थ पर यूनाइटेड किंगडम, फिफ्थ पर स्वीडन और सिक्स पर फिनलैंड। टॉप पर इसमें डेनमार्क और भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? 96। तो United Nations e government survey 2018 में भारत को छियानवा स्थान मिला है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है 2018 आरबीसी कैनेडियन ओपन गोल्फ का खिताब किसने जीता है? 2018 आरबीसी कैनेडियन ओपन गोल्फ का खिताब जस्टिस जॉनसन ने जीता, यानी ऑप्शन भी राइट है। देखिए दोस्तों, जस्टिस जॉनसन ने कनाडा में ओकविले में ग्लेन एवे गोल्फ क्लब में आरबीसी कैनेडियन ओपन 2018 जीत लिया है। और आपको बता दें कि वह वर्तमान में विश्व में नंबर एक स्थान पर हैं और आपको वह लगातार तीन सत्रों में कम से कम तीन जीत के साथ टाइगर वुड्स के बाद वह पहले खिलाड़ी बन गए हैं। और आपको बता दें कनाडा की मुद्रा है, करेंसी है कनाडाई डॉलर और राजधानी है ओटावा। तो 2018 आरबीसी कैनेडियन ओपन गोल्फ का खिताब किसने जीता है? जीत लिया जस्टिस जॉनसन ने। टाइगर वुड्स भी जो तो गोल्फ के बहुत ही प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर ई अक्षरयान शुरू किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, आईटी मंत्रालय यानी सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। देखिए दोस्तों, आईटी मंत्रालय ने नई दिल्ली में भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी उद्योग भाषांतरा के लिए एक सम्मेलन में एक डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर ई अक्षरयान लॉन्च किया है और इसका उद्देश्य है स्कैन किए गए दस्तावेजों में पाठ के संपादन और प्रिंटिंग को सक्षम करना और सॉफ्टवेयर ई अक्षरयान सात भारतीय भाषाओं में लॉन्च किया गया है। वर्तमान में भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है? तो वह रविशंकर प्रसाद जी। तो हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर ई अक्षरयान शुरू किया गया है? सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी IT, information and technology ministry द्वारा। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस कब मनाया जाता है, जिसका राइट आंसर था दोस्तों तीस जुलाई को, यानी ऑप्शन डी राइट था। तो लगभग सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल। आज का क्वेश्चन है प्रथम नेपाल भारत थिंक टैंक शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो ऑप्शन आपके सामने देखें, इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। तो एक बार फिर से दोस्तों आप सभी का दिल से, तहे दिल से शुक्रिया, हृदय से धन्यवाद। आप सबने इतनी सारी अमूल्य शुभकामनाएं भेजी, अपना समय निकाला, बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।